हेलो एवरीवन, सेवन्थ क्लास का जो फर्स्ट लेसन के अपने क्वेश्चन चल रहे थे, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला रिक्त स्थान है, क्योंकि हरे पादप अथवा खाद्य स्वयं बनाते हैं। हरे पादप अपना जो भोजन है वो स्वयं बनाते हैं, इसलिए इन्हें क्या बोलेंगे? जो भोजन अपना स्वयं बनाते हैं उसको क्या बोलते हैं? स्वपोषी। स्वपोषी ये आंसर आपको लिखना है कि हरे पादप अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे क्या बोलते हैं? स्वपोषी कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, पादपों द्वारा पादपों द्वारा संश्लेषित खाद्य का भंडारण। जो पादप होते हैं वो खाद्य का भंडारण किस रूप में करते हैं? वो करते हैं मंड के रूप में, स्टार्च के रूप में। तो आंसर क्या लिखोगे? मंड। तो सेकंड का आंसर क्या रहेगा आपका? मंड रहेगा। तीसरा क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में जिस वर्णक द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित की जाती है उसे जो कौन सा वर्णक होता है जिससे जो सौर ऊर्जा संग्रहित होती है? तो पौधों की पत्तियों में जो पाए जाने वाला वर्णक होता है कौन सा होता है? क्लोरोफिल। बहुत बार बताया आपको कि क्लोरोफिल पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाला वर्णक होता है, तो ये ध्यान में रखना। तो इसका आंसर क्या रहेगा? क्लोरोफिल। चौथा है, प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से वायुमंडल से क्या ग्रहण करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड तथा भोजन का उत्पादन करते हैं। तो किसका उत्पादन करते हैं? भोजन का। तो ये ध्यान में रखना कि जो प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से CO2 कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं तथा ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं, लिख लेना, या भोजन का उत्पादन करते हैं, एक ही बात है। तो ऑक्सीजन लिख लेना। तो एक में क्या लिखोगे? कार्बन डाइऑक्साइड, और दूसरे में क्या लिखोगे? O2 या ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं। निम्न कथनों से संबंध परिभाषित शब्द लिखिए। पीत दुर्बल तने वाला परजीवी पादप, कि परजीवी दुर्बल तने वाला परजीवी पादप कौन सा होता है? अमरबेल। अमरबेल का हमने एक उदाहरण पढ़ा था, वो क्या था? एक परजीवी पादप का उदाहरण था। तो इसका आंसर क्या लिखोगे आप? अमरबेल। अगला है, एक पादप जिसमें स्वपोषण एवं विषमपोषी दोनों ही प्रणाली पाए जाते हैं, कि वो स्वपोषण भी करता है और विषमपोषी भी करता, विषमपोषी भी होता है, तो ऐसा पादप कौन सा है? घटपर्णी पादप। ध्यान में रखना कि घटपर्णी पादप एक ऐसा पादप है जो स्वपोषण व विषम पोषण दोनों ही प्रणाली पाई जाती है। अगला है वे रंध्र जिनके द्वारा पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान होता है, कि पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कौन से रंध्र द्वारा होता है? तो वो होता है पर्णरंध्र के द्वारा। पर्ण रंध्र के द्वारा। तो ये आप ध्यान में रखना, पर्णरंध्र। ये इसके आंसर हो गए तीन, पहले का अमरबेल, दूसरे का घटपर्णी, तीसरे का पर्णरंध्र। सही उत्तर का चिन्ह लगाइए कि अमरबेल उदाहरण है किसी, अमरबेल किसका उदाहरण है? एक परजीवी का उदाहरण है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? सेकंड आंसर। तो अमरबेल किसका उदाहरण है? एक परजीवी का। कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाला पादप का नाम है। हमने एक कीटों को पकड़कर मतलब कि एक ऐसे पादप का अध्ययन किया था जो जीवों को अपना भोजन के रूप में ग्रहण करता था, तो वो कौन सा पादप था? घटपर्णी पादप था, जिसमें जो पत्तियां थी, जो गढ़ेनुमा जो संरचना थी घटनुमा, वो किसका रूपांतरण थी? पत्तियों का रूपांतरण थी। तो वो कौन सा पादप था? घटपर्णी पादप। इसका आंसर क्या रहेगा? घटपर्णी। कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान बी के शब्दों से करना है। क्लोरोफिल, क्लोरोफिल वर्णक है एक जो कहाँ पाया जाता है? पत्ती में पाया जाता है। तो पहले का क्या लिखोगे? चार आंसर हो जाएगा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन जो है वो जीवाणुओं द्वारा ग्रहण की जाती है। नाइट्रोजन किसके द्वारा? जीवाणुओं द्वारा। तो दूसरे क्या लिखोगे? जीवाणु। अमरबेल, अमरबेल किसका उदाहरण है? एक परजीवी का उदाहरण है। जंतु, जो जंतु होते हैं वो क्या करते हैं? अपना भोजन स्वयं बनाते हैं या दूसरों पर निर्भर रहते हैं। जो जंतु होते हैं वो परपोषित कहलाते हैं। तो जंतु क्या क्या लिखोगे? परपोषित, चौथे का परपोषित। कीट बक्सी, कीट बक्सी पादप किसका उदाहरण है? घटपर्णी का उदाहरण है। इस प्रकार के आंसर इसमें मिलान चिन्ह करने आपको कि क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है? पत्तियों में। नाइट्रोजन पौधे जो डायरेक्ट रूप से नाइट्रोजन पौधे ग्रहण नहीं कर पाते, जीवाणु ग्रहण करते हैं, तो इसका आंसर जीवाणु। अमरबेल ये परजीवी एक है, एक उदाहरण है। जंतु क्या होते हैं? परपोषित होते हैं। कीट बक्सी किसका उदाहरण है? घटपर्णी पादप का उदाहरण है। तो इस प्रकार से आपको इसको मिलान करना है। आगे है निम्न कथन में से सत्य एवं असत्य कथन का चयन कीजिए। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है। आप सभी को पता ही है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन मुक्त होती है, कार्बन डाइऑक्साइड तो ग्रहण की जाती है। तो ये क्या हो गया? असत्य हो गया। ठीक है। दूसरा, ऐसे पादप जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं मृतजीवी कहलाते हैं। नहीं, मृतजीवी तो वो वो होते हैं जो सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, मृतजीवी कहलाते हैं। तो इसका भी क्या लिखोगे? असत्य। तो स्वयं अपना भोजन बनाते हैं वो क्या कहलाते हैं? स्वपोषी कहलाते हैं। असत्य इसका भी। प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद प्रोटीन नहीं है। तो प्रकाश संश्लेषण का जो उत्पाद है वो प्रोटीन ही होता है। प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद प्रोटीन होता है? नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या क्या चीज़ बनती है, एक तो बनता है कार्बोहाइड्रेट। क्या बनता है? कार्बोहाइड्रेट प्लस में क्या निकलती है? एक ऑक्सीजन। प्लस में क्या निकलती है? ऑक्सीजन। तो कार्बोहाइड्रेट प्लस में ऑक्सीजन, तो मतलब कि जो प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद प्रोटीन नहीं है। हाँ, प्रोटीन इसका उत्पाद नहीं है, तो ये क्या रहेगा आपका? सत्य रहेगा। प्रोटीन इसका उत्पाद नहीं होता। फिर है प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा के रासायनिक स्रोत में रूपांतरित हो जाता है। जो प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाता है। हाँ सही है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो सौर ऊर्जा है वो रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाता है।
रासायनिक ऊर्जा ही बनकर के उसमें पौधों में कार्बोहाइड्रेट व भोजन का निर्माण किया जाता है। ये हो गए आपके सत्य और असत्य वाले क्वेश्चन कंप्लीट। फिर है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, पादप के किस भाग द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है? तो पादप के किस भाग द्वारा, जो पत्तियां होती हैं, पत्तियों के पत्तियों के मध्य एक छेद, छिद्र जिसको क्या बोलते हैं, रंध्र बोलते हैं। रंध्र के माध्यम ही वायुमंडल से क्या की ग्रहण की जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण की जाती है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, रंध्र। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में मुख्यतः जिस भाग द्वारा पादप कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करते हैं वह है। वायुमंडल के मुख्यतः जिस भाग द्वारा, जड़, तना, पुष्प और पत्तियां। तो आपको अभी बताया था कि पत्तियों में पाए जाने वाले रंध्रों के माध्यम से, तो इसका आंसर क्या रहेगा, पत्तियां। इसी के साथ जो आपके जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। इन क्वेश्चनों को आप वीडियो को रोक करके आराम से इन क्वेश्चनों को करें, नोटबुक में अवश्य लिखें। Okay, thank you.